दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आज के इस वीडियो में। और फाइनली आपके Delhi Police के एडमिट कार्ड जारी हो चुके हैं, ऑफिशियली वेबसाइट पे एडमिट कार्ड रिलीज हो चुके हैं। एडमिट कार्ड आपको किस प्रकार से निकालना है सबसे आसान तरीका आपको मैं बताने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर, तो प्लीज़ गाइस वीडियो के लास्ट तक जरूर बने रहेगा। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले बता दूँ, वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ फटाफट वीडियो को एक बार लाइक जरूर कर दीजिए और वीडियो को हो सके जितना ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर दीजिए ताकि अदर स्टूडेंट भी इस वीडियो को देखने के बाद अपना एडमिट कार्ड निकाल सकें। तो आप जितने भी सोशल मीडिया यूज़ करते हैं, फेसबुक, व्हाट्सअप, इंस्टाग्राम, ट्विटर, जो भी है आप वहाँ पे इस वीडियो को हो सके तो जितना ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। तो एडमिट कार्ड देखने के लिए आपको हमारी website R K alert dot in पर आपको आना होगा। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगा, या फिर आप कहीं भी गूगल या फिर क्रोम ब्राउजर के अंदर आने के बाद just R K alert dot in search भी कर सकते हैं। अब आप जैसे ही R K alert dot in search करेंगे तो यहाँ पे आपको आज तक की सर जितनी भी सरकारी नौकरी है उनसे related, Rajasthan high court group D और रीट भर्ती से रिलेटेड सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिल जाती है। और अगर आपने राजस्थान पुलिस की एग्जाम दी है तो उसकी आंसर की और कट ऑफ भी आप इस लिंक के थ्रू डायरेक्टली आप पा सकते हैं, ठीक है। और अगर आपको यूनिवर्सिटी एग्जाम का रिजल्ट निकालना है, किसी भी first year, second year, third year, इसके अलावा यू जी पी जी किसी का अगर आपको रिजल्ट निकालना है तो डायरेक्ट आप इन लिंकों के थ्रू अपना रिजल्ट निकाल सकते हैं, ठीक है। अब बात कर लेते हैं अपन Delhi Police के एडमिट कार्ड की। तो यहाँ पे आपको सर्च बॉक्स पर आके लिखना होगा Delhi Police, और जैसे आप इस सर्च बॉक्स पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने Delhi Police से रिलेटेड ये देखिए सारी सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिल जाती है, ठीक है। तो आपको कोई सी भी लिंक पे क्लिक कर लेना है, जैसे मान लो मैं इस लिंक पे क्लिक कर लेता हूँ एक बार। लिंक पे क्लिक करने के बाद ये देखिए आपके सामने नया इंटरफेस खुल जाएगा, जस्ट आपको नीचे आना होगा। अब जैसे आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे जो वैकेंसी निकाली गई थी उस टाइम का ये नोटिफिकेशन है, तो सारी की सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे मिल जाएगी। एजुकेशन सॉरी आपका जो सिलेबस वगैरह क्या है जो भी है, ठीक है। और यहाँ पे आपको ये ऑफिशियली वेबसाइट को लिंक मिल जाते हैं, ठीक है। तो डायरेक्टली आप कोई सी भी लिंक पे क्लिक करके आप सारी की सारी इन्फॉर्मेशन पा सकते हैं। ये Delhi Police की ऑफिशियली वेबसाइट है, ठीक है। तो मैं आपको यहाँ पे अप्लाई होने वाले क्लिक here वाले बटन पे आपको क्लिक करके दिखा देता हूँ। एक मिनट, अपने को इस पर लिंक पे क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ये देखिए इस प्रकार का इंटरफेस खुल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आपको किसी भी प्रकार का कोई भी ऑप्शन नहीं मिलने वाला है एडमिट कार्ड को लेकर के। तो करना क्या है वो आपको मैं बता देता हूँ। सबसे पहले आपको करना कुछ भी नहीं है, ये जो आपको थ्री डॉट वाला बटन मिलेगा साइड में यहाँ पे, ठीक है, इस पे आपको क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद अपने को एडमिट कार्ड वाले बटन पे क्लिक कर लेना है। अब जैसे अपन इस एडमिट कार्ड वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आपको आना है, यहाँ पर आने के बाद जस्ट आपको ये नीचे ये मिलेंगे, ठीक है, एड्रेस। एड्रेस के अंदर आपको आना है और यहाँ पे आपको जो लास्ट लास्ट में ये मिलेगा ना, ये देखिए सेंटर रीजन, लास्ट लास्ट में आना आपको सेंटर रीजन मिलेगा। सेंटर रीजन वाले पे आपको क्लिक कर लेना है। अब जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये देखिए नया इंटरफेस खुल जाएगा आपके सामने एसएससी वेबसाइट का, और यहाँ से आप पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन पा सकते हैं। वेबसाइट खुल रही है क्योंकि सर्वर काफ़ी ज़्यादा लोड हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ से अपन देख पाते हैं सारी की सारी इन्फॉर्मेशन। ये देखिए यहाँ पे आया हुआ है status download admit card for constable executive male and female in Delhi police examination 2020 paper one to be held from 27 November 2020 to 14 दिसंबर 2020, ठीक है। तो 27 नवंबर से लेकर 14 दिसंबर तक की आपकी एग्जाम होने वाली है।
स्टेटस एडमिट कार्ड आप इस लिंक पे क्लिक करके डायरेक्टली आप अपना चेक कर सकते हैं। जैसे मैं इस लिंक पे क्लिक करूँगा तो आपके सामने नया इंटरफेस खुल जाएगा, ठीक है। अभी आपसे क्या मांगता है वो अपन देख लेते हैं। तो नया इंटरफेस खुलने जा रहा है, ये देखिए, ठीक है। तो यहाँ पे आपको दिया है कर अभ्यर्थी कृपया ध्यान दें कि परीक्षा में बैठते समय उसके पास एक मूल फोटो पहचान पत्र अवश्य हो जिसमें वही जन्म तिथि हो जैसे कि प्रवेश पत्र में मुद्रित है। यह आपको इंपॉर्टेंट नोटिस दिए हुए हैं, यहाँ पर आप इनको पढ़ लीजिएगा। अपन कर लेते हैं क्लिक है to check status and download admit card, ठीक है। अपन ऐसे इस बटन पर क्लिक कर लेंगे। बटन पर क्लिक करने के बाद ये देखिए आपके सामने नया इंटरफेस खुल जाएगा। आपको कौन से रीजन पे जाके चेक करना है वो आप देख सकते हैं डायरेक्टली। आपको कौन से का चेक करना है, ठीक है। राजस्थान, दिल्ली, उत्तराखंड का करना है तो आपको इस पर क्लिक करना है, इसका करना है तो आपको इस पर क्लिक कर लेना है, ठीक है। तो आप कोई से भी जाके आप अपना स्टेटस वगैरह चेक कर सकते हैं। यहाँ पे आपको सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। इसका जो है स्टेटस अभी आया नहीं है, यहाँ पे आपको मैं बता देता हूँ। राजस्थान, दिल्ली, उत्तराखंड का भी स्टेटस आया नहीं है। काफ़ी ज़्यादा स्टेट का जो है स्टेटस आ चुका है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप जाके चेक कर दिए, ठीक है। और एक दो दिन में आपको आ जाएगा स्टेटस, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। स्टेटस और एडमिट कार्ड है वो चालू हो चुके हैं, आना शुरू हो चुके हैं। डायरेक्ट आप जाके चेक करिए, ठीक है। और डायरेक्टली आप यहाँ से भी चेक कर सकते हैं, यहाँ पे भी आप, ठीक है। तो करना कुछ भी नहीं, आपको बस चेक कर लेना है। और वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ गाइस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। स्टेटस हैं वो सभी के धीरे धीरे अपलोड कर दी जाएंगे, एक दो दिन बाद में आराम से सभी रीजन के जो हैं स्टेटस और एडमिट कार्ड आ जाएंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चौदह या पंद्रह तारीख तक सभी रीजन के एडमिट कार्ड आ जाएंगे और स्टेटस, स्टेटस भी आ जाएंगे, ठीक है। तो वीडियो को हो सके तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि अदर स्टूडेंट भी इस इन्फॉर्मेशन को देख सकें, अपना स्टेटस और एडमिट कार्ड चेक कर सकें। और वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ फटाफट वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही था, मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।